भार्ती एस्टेट बैंक ने अपने 44.5 एक करोड बचत खाताधारकों को गुरुवार को दो बड़े फैसले लिये हैं पहले फैसले में SBI ने बचत खाते पर जीरो बैलेस की सुषिधा दी है जबकि दूसरे फैसले में बचत खातों पर मिलने वाली ब्याज दर घटा दी है SPI ने बुद्वार को जो फैसला लिया है इसके तहट बचत खातों में न्यूंतम बेलेस बनाए रखने की अनिवार्यता को समाप्त कर दिया है ऐसे में अब ग्राहकों के खाते में रकम नहीं होने पर कोई शुल्क नहीं लगेगा जबकि दूसरे फैसले के तहट बैंक ने बचत खातों पर अब तक मिल रही 3.25 फीसिदी की ब्याज दर को घटा कर फ्लेट 3 फीसिदी कर दिया है भारती स्टेट बैंक ने बचत खाते में औसत मासिक न्यूंतम राशी रखने की अनिवार्यता बुद्वार को समाप्त करने का फैसला किया इससे अब बैंक के सभी बचत खाताधा रखों को जीरो बैलेस की सुविधा मिलने लगेगी SPI ने एक बयान जारी कर कहा कि देश में वित्तिय समावेशन को आगे बढ़ाने के लिए उसने औसत मासिक न्यूंतम राशी एमबी रखने की अनिवार्यता खत्म की है बता दे कि अभी मेट्रो शहरों में बचत खाताधा रखों को न्यूंतम राशी के रूप में 3,000 रुपे कस्बों में 2,000 रुपे और ग्रामीन इलाकों में 1,000 रुपे खाते में रखने होते हैं अभी तक न्यून्तम राशी की शर्ट पूरी नहीं करने पर ग्राहकों को 5-15 रुपय तक जुर्माना और करों का भुक्तान करना पड़ता था इस संबंध में बैंक के चेर्में रजनीश कुमार ने कहा कि यह फैसला और अधिक लोगों के चेहरे पर मुस्कान लाने वाला होगा SPI ने दूसरे अपने फैसले में बचट खातों पर ब्याज दर घटाई है अभी तक बचट खाताधारकों को खाते में जमाराशी के अनुसार 3.25 फीसिदी की दर से वार्शिक ब्याज मिलता था परंतु नए फैसले के बाद इस दर को घटाकर फ्लेट यानी एक समान रूप से 3 फीसिदी कर दिया गया है इसके साथ ही मियादी जमाऊ, फिक्स डिपॉसिट याफडी और कोश की सीमान तलागत आधारित ब्याज दरों MCLR में कटोती की भी घूश ना की है बैंक ने एक और फैसला लिया, SPI ने उप्रोप दोनुं फैसलों के अलावा एक और निरने लिया है इसके तहए तब उसके ग्राहकों को SMS सेवा के लिए त्रेमासिक आधार पर लगने वाला शुक नहीं चुकाना होगा इसे भी खत्म कर दिया गया है